बॉलिवड में अभिनेत्री राखी को एक ऐसी अभिनेत्री के तौर पर शुमार किया जाता है जिन्होंने सत्तर और अस्ती के दशक में अपने रूमानी अंदाज और भावपूर्ण अभिने से सिने प्रेमियों को दीवाना बनाये था उनके अभिने को लोग आज भी सराहा करते हैं और करन अर्जुन फिल्म में मा का किरदार तो आपको याद ही होगा जिसमें इनका दमदार डायलॉग मेरे बेटे आएंगे मेरे करन अर्जुन आएंगे आज भी लोगों के कानू में पढ़ता है तो करन अर्जुन की बेबस मा की 26 सभी की आँखों में छा जाती है इस कदर इन्होंने अपने इस किरदार के साथ लोगों के दिलों पर अपनी छाप छोड़ी थी लेकिन आप इनके बारे में तो सब जानते होंगे पर शायद ही आप इनकी फामिली हिस्ट्री के बारे में जानते हों की इनका फामिली बैक्ग्राउंड क्या है और किस तरह से इन्होंने अपनी फामिली से निकल कर इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई है तो चलिए जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो में इनकी फामिली हिस्ट्री के बारे में ही करन अरजन की मा का किरदार निभा कर प्रसिद हुई अभिनेत्री राखी गुलजार पश्चिम बंगाल के नादिया जिले के राणा घाट में एक बंगाली बिजनसमैन परिवार से तालुक रखती है इनके पिता मिस्टर मजुमदार जिनकी कोई तस्वीर नहीं है वो एक स्वतनत्रु बिजनसमैन थे जो बाद में बंगाल से आकर पूर्वी बंगाल में बस गए थे माता पिता द्वारा पसंद की गई लड़की से इनकी शादी हो गई थी जिसके बाद इन्हें दो बच्चे हुए पर अफसोस आज वो दोनों ही अपने बच्चों के बीच नहीं है माता पिता के बाद अगर बात करें इनके सिब्लिंक्स के बारे में तो इनका एक भाई है जिसका नाम शिवरंजन मजुमदार है वो लाइम लाइट से दूर ही रहते हैं इसलिए उनके बारे में भी ज्यादा जानकारी नहीं है अब अगर बात करें इस फैमिली की स्टार राखी गुलजार के बारे में जिनका जन्म 15 अगस 1947 को बंगाली परिवार में हुआ था तो इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई राणा घाट के गर्ल्स स्कूल से ही की और आगे की पढ़ाई भी वहीं से पूरी की अगर बात करें इनके अभिने करियर की तो इन्होंने महस 20 साल की उम्र में वदुवरन बंगाली मुवी से अपने अभिने करियर की शुरुआत की थी जिसके बादे ने फिल्म जीवन मृत्तियों में बतौर लीड आक्टरिस के तौर पर लिया गया ये फिल्म राकी की बॉलिवुड डेब्यू फिल्म बनी जिसके बादे ने 1971 की फिल्म शर्मीली में डबल रोल करने का मौका मिला और इसी साल इन्होंने लाल पत्थर और पारस फिल्म में भी काम किया था और राकी की लगातार तीन फिल्म में सूपर हिट साबित हुई थी इसी के साथ वो बॉलिवुड की बहतरीन अदाकाराओं में शामिल हो गई इन्होंने अपने फिल्मी करियर में लगभग पिच्चानवे फिल्मों में काम किया है जिनमें कभी कभी जमीन आसमान और आचल जैसी फिल्में शामिल है पर 80-90 के दोर में लीड आक्टरस के बाद फिल्मों में इन्होंने मा की भूमे का निभानी शुरू कर दी इन्होंने एक मा के रूप में अनाडी, खल नायक और बाजी के जैसी फिल्मों में काम किया था वहीं आखरी बार ये साल 2003 में आई फिल्म दिल का रिश्टा में नजर आई थी जिसके बाद बढ़ती उम्र के कारण इन्होंने फिल्म इंडस्ट्री को हमेशा के लिए बाई बाई कह दिया था और इसके बाद उन्होंने कभी किसी और फिल्म में काम नहीं किया प्रोफेशनल लाइफ के बाद अगर इनकी परसनल लाइफ के बात करें तो इन्होंने पहले बंगाली पत्रकार और फिल्म ने देशक अजय विश्वास के साथ अरेंज मारिज की थी जो कुछ समय बाद ही समाप्त हो गई थी जिसके बाद इनकी जिंदगी में एंट्री हुई गुलजार साहब की जो मशूर शायर है गुलजार साहब के रूप में इन्हें अपना हमसफन मिल गया था दोनों की पहली मुलाकात बॉलिवुट की एक पार्टी में हुई थी उस समय गुलजार और राकी दोनों का करियर बुलंदियों पर था गुलजार राकी को पहली ही नजर देखकर अपना दिल हार बैठे थे जिसके बाद इन्हों ने आकर इन से बात की और बातों ही बातों में ये भी इन हैं अपना दिल दे बैठी जिसके बाद दोनों ने करीब एक दूसरे को एक साल तक डेट किया और उसके बाद शादी करने का फैसला किया और इस तरह साल 1973 में दोनों शादी के बंधन में बंद गए थे शादी के बाद दोनों एक बेटी के माता पिता बने जिनका नाम मेगना गुलजार है पर शादी के कुछ सालों बाद ही आपसी मदभेद के चलते दोनों अलग हो गए थे पर दोनों ने तलाक नहीं लिया और आज भी शादी के इतने सालों बाद दोनों अलग रह रही है पर बावजू दिस के दोनों का तलाक अभी तक नहीं हुआ है वहीं अगर बात करें इनकी बेटी के बारे में तो इनकी बेटी मेगना गुलजार अब काफी बड़ी हो चुकी है और आज ये राइटर बन चुकी है जिन्होंने छपाक और राजी जैसी फिल्मों की कहानियों को लिखा है वहीं अपनी परसनल लाइफ में भी ये सेटल्ड हो चुकी है इन्होंने साल 2000 में गोविन संदू से शादी की थी जिन से इनका एक बेटा भी है तो दोस्तों आपको राखी जी की फामिली हिस्टरी से रूबरू होकर कैसा लगा आप अपनी राए हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं साथ ही बॉलिवर इंडस्टरी से जुड़ी और भी ऐसे ही तमाम इंट्रेस्टिंग खबरें जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें